Literature review के चैप्टर का दूसरा हिस्सा जो मैंने आपके सामने रखा था वो थी theoretical justification of your study. इस पे हमने वो सेक्शन तरतीब देना है और अमूमी तौर पे लोग इसको theoretical framework of the research के नाम से भी याद करते हैं और कभी कभार इसको कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क से भी कंफ्यूज कर लेते हैं। यहाँ हम टिपिकली थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन की बात कर रहे हैं, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क जिसको आप कहते हैं। इससे देखिए मुराद क्या है। फ़र्ज़ कर लें मैं एक स्टडी करना चाहता हूँ effect of variable A on variable B, तो इन दो चीज़ों के दरमियान इफ़ेक्ट देखना, किसी दो वेरिएबल्स के दरमियान रिलेशन देखना, किसी दो वेरिएबल्स के दरमियान इम्पैक्ट देखना, या इस तरह का कोई भी और फिनोमेना स्टडी करना, मुझे ये बात कहाँ से समझ आती है कि कौन से वेरिएबल्स में रिलेशन देखा जा सकता है, कौन से वेरिएबल्स में इफ़ेक्ट देखना चाहिए, कौन से वेरिएबल्स में इम्पैक्ट देखना चाहिए, रिलेशनशिप में, इफ़ेक्ट में, इम्पैक्ट में क्या फ़र्क होता है। ये बात समझने के लिए मुझे थ्योरीज़ की तरफ जाना पड़ता है, अपने सब्जेक्ट की थ्योरीज़। ये बेसिकली फिनोमेनाज हैं जो मैंने रिसर्च का टॉपिक डिसाइड करते वक्त भी आपसे जिक्र किए थे। इन फिनोमेनाज का जिन वेरिएबल्स के दरमियान मैं इनको देखना चाह रहा हूँ ये जस्टिफाइड हैं, लॉजिकल हैं, ये फ़ैसला करने के लिए मैं थ्योरीज़ का सहारा लेता हूँ। मिसाल के तौर पे क्या लोगों की मॉर्निंग की एक्सरसाइज और उनकी हेल्थ के दरमियान रिलेशनशिप देखना लॉजिकली करेक्ट है या नहीं है। इसी तरह क्या किसी के मेडिसिन का इफ़ेक्ट उसके लाइफ के साथ कितना है, ये देखना लॉजिकल है या नहीं है। ये जो लॉजिक ऑफ कनेक्टिंग वेरिएबल्स है ना, दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स को कनेक्ट करना, ये जो बात है ये थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन होती है। मिसाल के तौर पे मुख्तलिफ थ्योरीज पाई जाती हैं, मसलन एजुकेशन को अगर आप ले लें तो मोटिवेशन की थ्योरी हैं, पर्सनैलिटी की थ्योरीज़ हैं, लर्निंग की थ्योरीज़ हैं, जो एक्सप्लेन करती हैं कि कौन सा वेरिएबल किस वेरिएबल के साथ कैसे कॉजुअली कनेक्टेड है, कैसे वो एक दूसरे को इफ़ेक्ट करते हैं। ये बात उन थ्योरीज़ में बयान की होती है। अब आपको ये देखना कि आपकी प्रपोज्ड रिसर्च में ये लॉजिकल था कि नहीं। मैं एक मिसाल देता हूँ, एक ये दुरुस्त नहीं, वर्स्ट एग्जांपल देने लगा हूँ सिर्फ केस समझाने के लिए। फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैं ये देखना चाहूँ कि किसी पॉलिटिकल लीडर की या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की मॉर्निंग वॉक और उस मुल्क में गंदम की पैदावार में क्या रिलेशनशिप है।
तो मैं डाटा इकट्ठा कर सकता हूँ कि पिछले साल में हर रोज़ कितनी देर प्राइम मिनिस्टर मॉर्निंग वॉक करते थे, और दूसरी तरफ डाटा ले सकता हूँ कि मुख्तलिफ़ सालों में गंदम कितनी प्रोड्यूस हुई। तो एक साल में उनका एवरेज टाइम वॉक का पिछले पाँच सालों का ले लिया, और पिछले पाँच सालों में गंदम की कितनी प्रोडक्शन हुई पाकिस्तान में वो भी ले लिया, और आप उस पर फार्मूला लगाइए रिलेशनशिप का, आई कैन बेट कि रिलेशन निकल आएगा, अच्छा या बुरा। लेकिन आप सब इस बात को सुनते हैं तो जहन नहीं मानता कि यार ये क्या रिलेशनशिप हुआ, इसके अंदर ख़राबी क्या है। इन दोनों वेरिएबल्स के आपस में रिलेट होने का कोई लॉजिकल जवाब मेरे पास नहीं है, कोई लॉजिकल रीज़न मेरे पास नहीं है। ये बात मुझे कोई थ्योरी नहीं बताती कि यार किसी एक शख्स की मॉर्निंग वॉक का कोई ताल्लुक आपकी किसी क्रॉप की आउटकम या प्रोडक्ट के साथ हो सकता है। ये लॉजिक नॉन एग्जिस्टेंट है। अदरवाइज़ अगर आप इस पर स्टेटिस्टिकल तरीक़ों से रिलेशन की वैल्यू निकालना चाहें तो वो निकल आती है। तो ये जो लॉजिक है कि मसलन लोगों की मोटिवेशन का ताल्लुक उनकी परफॉर्मेंस से होता है, कोई थ्योरी ये बताती है। लोगों की हैप्पीनेस का ताल्लुक उनके वे ऑफ लाइफ से होता है, ये कोई थ्योरी है जो इसको एक्सप्लेन करती है। जब तक आप जिन वेरिएबल्स के दरमियान में वो फिनोमेना जो आप स्टडी कर रहे हैं उस फिनोमेना का कोई थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन या कॉजेशन नहीं ढूंढ पाते, तो आपको उनके दरमियान चीज़ें, उनके दरमियान वो वो फिनोमेना स्टडी नहीं करना चाहिए। ठीक है, आपके वेरिएबल्स जो फिनोमेना आप स्टडी कर रहे हैं, आपके वेरिएबल्स के दरमियान उसकी एग्जिस्टेंस का लॉजिक मौजूद है, ये बात आप थ्योरीज में से ड्रॉ करते हैं। एट टाइम्स आपके वेरिएबल्स में ये जो लॉजिक आप डेवलप कर रहे होते हैं ये किसी एक थ्योरी से भी पता चल सकता है, और बहुत दफ़ा आपको एक से ज़्यादा थ्योरीज को इकट्ठा इस्तेमाल करने से आप इसका लॉजिक या कॉजेशन डेवलप करते हैं। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस सेंस में कि ऐसा ना हो कि आप इसको इग्नोर करें और आप ऐसा एक रिलेशनशिप या इफ़ेक्ट देखना शुरू कर दें जो लॉजिकली देखना दुरुस्त ना हो। और अमूमन जब इस तरह के प्रपोजल्स मैं पढ़ता हूँ तो स्टूडेंट्स से पूछा जाए तो उनके जहन में लॉजिक होता है, सर ये यूनिक चीज़ है, पहले किसी ने नहीं की। जो चीज़ पहले किसी ने नहीं की और आपके जहन में आई है तो उसको टेकअप करने से पहले उसकी इस थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशन का पूरी तरह से यकीन कर लीजिए कि वो एग्जिस्ट करती है। और थ्योरेटिकल जस्टिफिकेशंस भी अमूमन किताबों के अंदर लिखी होती हैं, दूसरे लोगों के रिसर्च पेपर्स में नहीं लिखी होती। आपको इसके लिए भी किताबों को पढ़ना ज़रूरी है उस टॉपिक पे जिस टॉपिक पे आप रिसर्च करना चाहते हैं।